जिसका कोई मोल नहीं लगा सकता, वो अनमोल रतन है टाटा जी। 1978 की हकीकत। एक बार जे.आर.डी. टाटा फ्लाइट में बैठे थे। उनके बगल में दिलीप कुमार बैठे थे। दिलीप कुमार से रहा नहीं गया, उन्होंने अपना परिचय दिया, मैं नामी फिल्मस्टार हूँ, आपने मेरी फ़िल्म देखी होगी। JRD टाटा ने जवाब दिया, नहीं, कौन दिलीप कुमार? उस वक्त दिलीप कुमार की बेइज्जती हो गई, सभी news paper में खबर आई थी। आज देश के अनमोल रत्न, रतन जी टाटा पर पूरे देश को गर्व है। इनके जीवन की तीन घटनाएँ जो मैंने पढ़ी है, आपको बताता हूँ। एक एक बार अमिताभ इनके बगल की सीट पर फ्लाइट में सफर कर रहे थे। अमिताभ ने पूछा, आप फ़िल्म देखते हैं? इन्होंने कहा, समय नहीं मिलता। अमिताभ ने बताया कि वो फ़िल्म स्टार है। इन्होंने कहा, बहुत खुशी हुई आपसे मिलकर। अमिताभ बहुत प्रसन्न थे। अपना फ़िल्म स्टार वाला एटीट्यूड दिखा रहे थे। जब एयरपोर्ट पर उतरे तो अमिताभ ने पूछा कि आपने अपना परिचय नहीं दिया तो इन्होंने कहा कि टाटा ग्रुप ऑफ इंडस्ट्रीज का चेयरमैन हूँ, रतन टाटा नाम है। अमिताभ को काटो तो खून नहीं। दो, दूसरी घटना मुंबई हमलों के बाद की है। पाकिस्तान से टाटा सूमो का हजारों गाड़ियों का ऑर्डर था जो मुंबई हमले के बाद टाटा ने डिलीवरी कैंसिल कर दी। वह ये कहकर गाड़ियां देने से मना कर दिया कि मैं उस देश को गाड़ियां नहीं दे सकता जो मेरे देश के खिलाफ इन गाड़ियों को इस्तेमाल करे। तीन, तीसरी घटना मुंबई हमले के बाद की है। मुंबई ताज होटल का मॉडिफिकेशन होना था। पाकिस्तान की एक पार्टी इस काम के लिए इनसे मिलने आई। इन्होंने मिलने से ही मना कर दिया। पार्टी ने दिल्ली जाकर एक नेताजी से सिफारिश करवाई। नेताजी ने पार्टी की तारीफ करते हुए कहा कि इन्हें काम दे दीजिए, ये अच्छा काम करेंगे। रतन टाटा का जवाब था, you may be shameless, I am not. आप बेशर्म हो सकते हैं, मैं नहीं। प्रधानमंत्री के आग्रह पर वो व्यक्ति दिया लिए खड़ा है। यही वो व्यक्ति है जिन्होंने कोरोना फंड में 1500 करोड़ रुपए दान किए हैं और कहा है जरूरत पड़ने पर अपनी पूरी संपत्ति देश के लिए दे सकता है। ऐसे देशभक्त महान पुरुष व कर्मयोद्धा को सादर करबद्ध नमन। ये है हमारे देश के असली हीरो। आज के युवा को इन्हें अपना आदर्श मानना चाहिए और इन पर गौरव करना चाहिए, न कि सलमान खान, शाहरुख खान व टुच्चे नेताओं को हीरो मानकर उनके आगे पीछे चक्कर लगाना चाहिए। मेरी नज़र में भारत रत्न का हकदार ये असली रत्न, ये कर्मयोद्धा है, जिसने भारत की औद्योगिक क्रांति का नेतृत्व किया और उत्पादों की गुणवत्ता के सदैव मानक स्थापित किए। जय हिंद, वंदे मातरम। Region letter I, region letter N.